बहना जटा पंचायत के अंदरकर चार गाओं आते हैं और इन चार गाओं की अबादी लगबग 2,000 लोगों के आसपास की है यहां के लोगों गयाना है कि पिछले 10 सालों से स्वास्तिय सुविधाय सही ना होने के वज़े से रोजाना उन्हें किस ना किसी परशानियों से गोजरना पड़ता है इसी परशानियों जानने के लिए मैं पहना जाता गाओं में आया और जगदीश कुमार से मिला जगदीश कुमार ने बताया कि उनका परिवार भी स्वास्तिय सुविधायों की समस्या से किस परकार रोजाना चूचता रहता है आपकी काओं में स्वास्तिय की सुविधाय कितने वर्शों से नहीं है यह तो सुनु से ही हैं जिस्वेंसरी को लिया उपर एक घर गिरों के दूर उससे पहले यहाँ कोई स्वास्तिया का अमारे नदी की यहाँ पंचाइद में कुई ऐसा साधन नहीं था जिस्वेंसी जो है उसमें भी दोईय वगेरी कम ही मिलती है और ऐसा कोई सादन नहीं है अब आमादी भी कोखिर या दूर तराज या दुमारवी या लास्पूर दस-बीस किलोटर दूर अपर जाना पड़ता है अब गिनकों कोई बिमार हो जाए तो फिर उसका तो इलाज है जासके हैं मोटर बूर से जासके हैं अब रात को मोटर बूर का भी सादन नहीं होता है सब को जाना पड़ता है ऐसी कोई बड़ी सुधा या पर सवस्ते हैं नहीं है नहीं है ना पने के लिए ना तो टैक्सी के सुधा है और ना ही एमबूलस की लोगों को अपनी जान जोखियं पर या जोखिये और वहापर सिर जीछ को कश्ती में बैठ कर पार करना पड़ता है गाध्यासकर को बासिक कौने और बास्पूराइं कि आए पार दो पSONुए होने हैं, पालव चैनल है इसे चूंए है। इसे प्रख़ज के सवाथ करें अदी नर्वास्टा कर पर सकता वामोर्च को पर कुए प्रॉष्टा करुछा है। अगर कोई एमरिजनसी केस हो जा रहा है उस वक्त किस तरह की सुविधा है मैं यहाप इस वीडियो के माध्याब से जिला प्रशाचन का ध्यान इस तरह लाना चाहता हूं अजाता हूं कि जिला प्रशाचन पहना जटा पंचायत में एक प्राथमिक उपचार केंदर का निर्मान करें और सभी स्वास्ति सुविधा है उसमें उपलब्ध हो ताकि यहाँ के निवासियों को कही इलाज के लिए दूर ना चाहना पड़े मेरी मदद करने के लिए आप कॉल कर सकते हैं 9418529565 मैं हवदेश नेगी इमाजर परदेश के बिलासपुर जिले से इंडिया अनहर्ट के लिए